हेलो दोस्तों, मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको चार 2Pin Socket, एक 5Pin Socket, एक स्विच और एक Indicator का कनेक्शन करके दिखाऊंगा डायग्राम से। तो आप मेरे वीडियो को लास्ट तक देखिए। ये देखिए दोस्तों, मैंने बोर्ड जैसा ही डायग्राम में बना दिया है। ये हमारा Indicator है और ये हमारा स्विच है। तो चलिए इसका कनेक्शन करके मैं आपको डायग्राम से समझाता हूँ, क्योंकि डायग्राम से आपको अच्छे से समझ में आएगा। हमें सबसे पहले क्या करना है, न्यूट्रल और फेज तार को लेकर आना है बोर्ड में। तो आप किसी भी तार का कनेक्शन कर सकते हैं पहले। तो सबसे पहले मैं न्यूट्रल वायर का कनेक्शन कर लेता हूँ। इस तरह से न्यूट्रल तार को लेना है और उसे Indicator के किसी भी एक पॉइंट में लगा देना है। अब देखिए, हमें न्यूट्रल सप्लाई सॉकेट में भी देना है। तो इस तरह से न्यूट्रल तार को लेना है और हमारे बोर्ड में जितने भी सॉकेट हैं सभी के एक एक पॉइंट में हमको न्यूट्रल सप्लाई दे देना है। आप किसी किसी पॉइंट में भी न्यूट्रल सप्लाई दे सकते हैं। अब चलिए फेज का कनेक्शन करते हैं। तो फेज का कनेक्शन कहाँ आएगा, देखिए हमें Indicator के बचे हुए पॉइंट में फेज सप्लाई देना है। तो Indicator का नीचे हुआ नीचे वाला पॉइंट बचा हुआ है, तो यहाँ पर मैं फेज सप्लाई दे देता हूँ, यहाँ से लेकर ये देखिए। और अब क्या करना है, देखिए स्विच में भी हमको फेज सप्लाई देना है। तो यहीं से ले लेता हूँ स्विच के लिए भी, और इसमें भी फेज सप्लाई दे देता हूँ मैं। ये देखिए इस तरह से हमको लगा देना है। आप चाहें तो स्विच के ऊपर वाले पॉइंट में भी फेज सप्लाई दे सकते हैं। अब देखिए स्विच का एक पॉइंट बचा हुआ है और पांचों सॉकेट का एक पॉइंट बचा है। तो एक ही स्विच से हमें पांचों सॉकेट का कनेक्शन करना है। तो इस तरह से स्विच से तार लेंगे और उसे सॉकेट के बचे हुए पॉइंट में लगा देंगे। हमें सभी सॉकेट में इस तार को लगा देना है इस तरह से, क्योंकि एक ही स्विच से हमारा पांचों सॉकेट ऑन ऑफ होगा। तो इस तरह से हमको कनेक्शन कर लेना है, मतलब कि सभी सॉकेट में स्विच का कनेक्शन कर लेना है। तो इस तरह से इस बोर्ड का कनेक्शन होगा दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिए।